Hello dear students, welcome to all in Willing Learner. आप सभी बहुत ही खुश होंगे ऐसा मैं उम्मीद कर सकता हूं, because आप सभी में से मैक्सिमम स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनके रिजल्ट्स आ चुके होंगे और वो नेक्स्ट Class में जा चुके होंगे। देखो, टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट तो बोर्ड का पेपर है, तो बोर्ड के पेपर के रिजल्ट तो बाद में आएंगे मई में, बट थर्टी फर्स्ट तक जिनका भी रिजल्ट नहीं आया सिक्स, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, इलेवेंथ का, तो उन सभी का रिजल्ट आ जाना है। अब जब रिजल्ट आ गया, हम नेक्स्ट Class में पहुंच गए, तो अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि नेक्स्ट Class के लिए अच्छे से पढ़ाई करना, because एक लाइफ का ऐसा रहता है कि यार जिस Class में है थोड़ा बहुत इधर उधर चलता है, हाँ भाई पढ़ लेंगे ना यार, पढ़ लेंगे यार, तो पढ़ते पढ़ते पूरा साल बीत जाता है। फिर जब हम नए Class में जाते हैं तो नए Class में जाने के बाद होता क्या है, एक नया जुनून होता है, यार इस बार बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करनी है, अच्छे Marks लाने हैं। वो कहावत है ना कि दोस्त फर्स्ट आ जाए तो ज्यादा दुख होता है, फेल हो जाए तो उतना दुख नहीं होता। तो जब हमारे साथ वाला आगे बढ़ता तो एक मन में बात आती है यार कि नहीं यार इसको बीट करना है। बट जैसे जैसे टाइम गुजरता है, कोई बात नहीं यार पढ़ लेंगे ना, सब एग्जाम आएगा तो पढ़ लेंगे, और फाइनली क्या होता है कि हम पास हो जाते हैं। यही पैटर्न हमारा पूरे साल चलता है। फिर नेक्स्ट Class में आते हैं, फिर वही स्टार्टिंग, यार जुनूनी है, थोड़ा बहुत नेक्स्ट से पढ़ना है। और ऐसा हमेशा होता है, जैसे फर्स्ट ऑफ जैन को आपने देखा होगा, फर्स्ट जनवरी को क्या होता है, यार इस साल पूरे हम नहाएंगे वाएंगे, बढ़िया से एक टाइम टेबल बनाएंगे, इस तरीके से हमें पढ़ना है। तो कुछ दिन का जोश रहता है, फिर ठंडा हो जाता है, फिर वही सारी बातें होती हैं। तो एक रिदम के साथ पढ़ना जरूरी है, Marks लाना है और एक अच्छा स्कोर करना है। अच्छा स्कोर करने का मीन्स क्या है, ऐसा नहीं है कि जो 90% ला रहा है, 95% ला रहा है कि वो मोस्ट इंटेलिजेंट है, यार ऐसा नहीं होता। जो 70-80 ला रहा है वो भी ठीक है, 70-80 वाला ही स्टूडेंट एंजॉय करता लाइफ का, 90% वाला तो किताबों में ही लगा रहता है। तो लाइफ में अगर हम ये कहें कि सबसे अच्छे बच्चे की यदि हम बात करें तो जो हर चीज समझता है, देखो 90% वाला जो स्टूडेंट है, 90 टू 100% के बीच बात है, वो देखो किताबों में लगा रहा है, किताबों को बिल्कुल चाट जाता है भाई यार, एक एक पॉइंट को उसको पता होता है। बट जो 60 टू 80 के बीच वाला स्टूडेंट होगा वो किताबों की भी नॉलेज रखता है और साथ के साथ वो दुनियादारी की नॉलेज बहुत रखता है, वो इंजॉयमेंट बहुत ज्यादा करता है, इधर उधर सारी बातें पता रहेंगी। बट जो 95, 98 वो सिर्फ किताबों की नॉलेज रखता है, किताबों की जानता है, बाहर का पता ही नहीं उसको क्या हो रहा है, देश में क्या हो रहा है, कुछ नहीं पता। बट 70-80 वाले को सब पता है, इधर भी क्या हो रहा है, पड़ोसी घर में क्या हो रहा है, दाएं बाएं क्या हो रहा है, उसको सारी पता है, किसके घर में क्या चल रहा है, किसका लफड़ा किससे है, वो सब वो जानता है।
क्योंकि वो सब कुछ करता है, एंजॉय लाइफ को वही कर रहा है। और जो नीचे है वो तो भैया एंजॉय एंजॉय कर रहा है, उसको किताबों से कोई मतलब ही नहीं है कि किताब में है क्या, लिखा क्या है, कोई मतलब नहीं। हाँ, वो जो बिल्कुल लो वाले हैं वो दो से तीन दिन पढ़ना भैया पास हो जाना बस, और कुछ नहीं है। बट ऐसा नहीं है कि वो लाइफ में तरक्की नहीं करते भैया, वो भी आईएएस बनते हैं, वो भी आईएएस बनते हैं। बट फर्क सिर्फ यहाँ हो जाता है कि किसको बाद में क्या डायरेक्शन मिला, वो उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ढल जाता है। तो अब हम आते हैं अपने पॉइंट पे। तो गाइज फाइनली आप सभी के रिजल्ट आए हुए और आप नेक्स्ट क्लास में पहुंच गए। अब नेक्स्ट क्लास में जाने के बाद थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है, क्योंकि आपको लाइफ में अगर कुछ करना है तो देखो हर एक सब्जेक्ट की अपनी इंपॉर्टेंस है। ऐसा नहीं है कि सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस नहीं है, बट जो मेन फोकस हमारा होता है वो मेन फोकस किस पे रहता है हमारा? मैथ्स पे। मेन फोकस मैथ्स पे, सेकंड साइंस पे। सेकंड का जो फोकस हमारा वो साइंस का है। थर्ड यदि हम बात करें तो मैक्सिमम इंग्लिश को हम देख लेते हैं, इंग्लिश को देखते हैं। उसके बाद यदि हम बात करें तो सोशल साइंस, सोशल साइंस बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है कि सोशल साइंस ऐसा नहीं कि इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है भाई। कोई कंपटीशन एग्जाम आपको क्रैक करना है तो सोशल साइंस तो चाहिए ही चाहिए। और आपने सुना होगा कि जो यूपीएससी का एग्जाम क्रैक करना है तो भाई पहले क्या पढ़ो, NCERT पढ़ो, पहले NCERT पढ़ो, उसी के बाद होगा कुछ भी। तो NCERT कितनी इंपॉर्टेंट है आप समझ सकते हो। तो इन सब्जेक्ट की मैक्सिमम हम इंपॉर्टेंस रखते हैं अपने एग्जाम्स के लिए, इन सब्जेक्ट में हम मैक्सिमम Marks आते हैं। अब देखो संस्कृत है, संस्कृत बहुत ही कम बच्चे पढ़ते हैं, संस्कृत को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते। हिंदी बच्चे क्या यार हम पढ़ लेंगे, हिंदी रट लिया, ग्रामर है वो कर लिया, हो गया पास। बट मैथ्स में क्या चाहिए आपको? कॉन्सेप्ट चाहिए। मैथ्स में कॉन्सेप्ट चाहिए, साइंस में कॉन्सेप्ट चाहिए, इंग्लिश तो लर्न कर लेते हैं, ग्रामर ग्रामेटिक पोर्शन है। सोशल साइंस बहुत ही वास्ट सिलेबस है, सोशल साइंस बहुत ही वास्ट है, कितना पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ। सोशल साइंस एक ओशियन जैसा है जिसमें पढ़ता है जाओ, पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ और उसके डीप चलते चले जाओगे। तो सोशल साइंस, साइंस, मैथ्स की क्लासेस वेरी इंपॉर्टेंट क्लासेस है। आप कहीं भी आप ट्यूशंस भी लेते होगे तो मैथ साइंस का तो लेना ही पड़ता है भाई। मैथ साइंस आपको पढ़ना है, सोशल साइंस भी आप पढ़ते हो, इलेवन ट्वेल्थ सोशल साइंस पढ़ते हैं, इंग्लिश ग्रामर बता दिया आप खुद कर लेते हो, नरेशन, वॉइस और noun, pronoun, adjective, adverb, clause, conjunction, prepositions, यही सारे टॉपिक्स हैं जो हमें पढ़ने हैं। शुरू से हम पढ़ते जाते हैं और यही कंपटीशन की लाइफ तक भी यही पढ़ना है। बट यहाँ पर क्या है, चेंजेस है। अब सोशल साइंस बहुत vast syllabus, modern, modern India पढ़नी है आपको, उसके बाद एंशिएंट पढ़ना है, एंशिएंट, मॉडर्न, मिडवल, ये सारी चीजें हमें पढ़नी है। तो बहुत ही मुश्किल है इतने चीजों को एक विदाउट अरेंजमेंट के साथ पढ़ना। एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ोगे तो सारी चीजें आप इजीली गेन कर सकते हो, क्योंकि सिस्टम एक मैनेजमेंट के तरीके से हमें काम करें तो हर एक चीज को हम इजीली मैनेज कर सकते हैं। अपने टाइम टेबल को कैसे मैनेज करना है वो हमें सीखना पड़ता है, because एक मैनेजमेंट सिस्टम आपके साथ वर्क करता है, तो मैनेजमेंट होना चाहिए। तो गाइज आप सभी रेडी हो जाओ, आप किसी भी स्कूल से हो, प्राइवेट स्कूल है या फिर गवर्नमेंट स्कूल है, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि दोनों स्कूल्स में बच्चे इंटेलिजेंट होते हैं। देश का हर एक बच्चा मोस्ट इंटेलिजेंट बच्चा है, हर एक बच्चे में वो काबिलियत है कि वो एक दिन ऐसा कर सकता है जो दुनिया देखती है उसे। तो गाइज रेडी हो जाओ क्लासेस के लिए। First of April, first of April से आपका स्कूल स्टार्ट होगा। फर्स्ट ऑफ अप्रैल से आपका स्कूल स्टार्ट होगा और फर्स्ट ऑफ अप्रैल से ही हमारी क्लासेस आपके लिए स्टार्ट होंगी, जिसमें आपका science, maths and social studies, social science की क्लासेस मेन रहेंगी। रही बात इंग्लिश एंड हिंदी की, तो इंग्लिश एंड हिंदी की हम बात करें तो यहाँ पर क्या चलता है, मेनली एक्सप्लेनेशन। आप इंग्लिश चैप्टर है उसके एक्सप्लेनेशन पढ़ के हम समझ में आ जाता है कि चैप्टर क्या कहता है। हिंदी है ग्रामर्स, वो भी आपको करा दूंगा, नाउन, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेष्य, क्रिया, क्रिया विशेषण, यही सारी बातें बतानी है आपको, सब कुछ करा देंगे आपको। कोई आपको कहीं भी भटकने की आवश्यकता नहीं है। देखो, जितना एक टीचर का मेन काम क्या होता है कि टीचर आपको वो चीज देता है जो आपको चाहिए। अब पढ़ने को बहुत कुछ है, ऐसा नहीं है कि आप नहीं पढ़ सकते, आप भी पढ़ सकते हो सब कुछ, बट एक गाइडेंस की जरूरत होती है। विदाउट गाइडेंस बहुत ही मुश्किल हो जाता है। थोड़ा बहुत तो गाइडेंस चाहिए ही चाहिए, चाहे किसी ने भी कुछ भी गेन किया, गाइडेंस चाहिए ही चाहिए। क्योंकि वो आपने सुना होगा, गुरु गोविंद दोनों खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपकी, जो गोविंद दियो बताए। तो गाइज ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारी लाइफ में टीचर, कि वो टीचर आपको समझाता है, सिखाता है कि how to grow, आप कैसे अपने एम तक पहुंच सकते हो, कैसे आप लाइफ में कुछ अच्छा कर सकते हो। तो गाइज रेडी हो जाओ, और आप सभी के लिए special classes first of April से मैथ्स की, साइंस की और सोशल स्टडीज की।
आप किसी भी स्कूल से हो, प्राइवेट हो, गवर्नमेंट हो, मैटर नहीं करता, आपके लिए क्लासेस होंगी। और आप सभी हमारे विलिंग लर्नर इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, इन दोनों को ज्वाइन कर लो। फेसबुक पे हो तो फेसबुक से भी ज्वाइन कर लो। और आपके लिए ही है स्पेशल क्लासेस, कोई ट्यूशन नहीं, कोई कुछ नहीं। और आप क्लासेस देखेंगे, मजा आएगा। शॉर्ट्स वीडियोस के साथ सिखाऊंगा आपको और एक एक टॉपिक आपको कवर कराता जाऊंगा और कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी गाइज। तो रेडी रहें। और फर्स्ट ऑफ अप्रैल से क्लासेस फर्स्टली नाइन्थ, एट्थ, सेवन्थ सभी की क्लासेस दूंगा, मैथ, साइंस, सोशल साइंस की और हिंदी इंग्लिश तो एक्सप्लेनेशन दूंगा आपको दूंगा आपको। तो गाइज शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर ले। All the best, thank you very much.